हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं टी एस टक्कर आपके सामने एक बार फिर बिजनेस के चक्कर हल करेंगे टक्कर में। तो दोस्तों, जैसे आप जानते हैं कि स्टॉक मार्केट के अंदर हमारी जो पहली जो एपिसोड का शुरुआत हो रहे हैं, वो सारे जो स्टार्टिंग के जो सारे एपिसोड हैं वो स्टॉक मार्केट के ऊपर है। लेकिन जो टैक्स के चक्कर हैं उसको कौन हल करेगा? जी हाँ, टैक्स के चक्कर भी है, टक्कर ही हल करने वाला है और टैक्स से रिलेटेड भी एक पूरा फुल एपिसोड भी आएगा। आज एक छोटा सा वीडियो मेरे मन में आया कि मैं बना दूं ताकि जो स्टॉक मार्केट के ऊपर हमारा जो सेकंड एपिसोड आने वाला है उससे पहले कुछ टैक्सेस को लेके कुछ भ्रांतियां हैं, कुछ इश्यूज हैं, तो उनको मैं क्लियर करने के लिए आज का वीडियो बना रहा हूँ। तो स्टार्ट करते हैं कि जैसे कोई भी बंदा ट्रेड करता है इंट्राडे, तो उस पर क्या टैक्स आता है, ये भी क्वेश्चन है। और मान लो कोई लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करता है, उसके ऊपर क्या टैक्स है, या कुछ मान लो आज ट्रेड लिया, दो दिन बाद, दस दिन बाद, महीने, दो महीने, चार महीने बाद का दिया, तो उस पर क्या टैक्स लग करता है। यानी कि तीन तरह के टैक्स होते हैं। पहला इंट्राडे, दूसरा शॉर्ट टर्म, जो कि एक साल से अंदर अंदर आप कोई भी स्टॉक को एग्जिट कर जाते हैं, उसके अंदर जो लॉस प्रॉफिट होता है वो हमारा शॉर्ट टर्म गेन कहलाता है। उसके बाद आता है लॉन्ग टर्म गेन, यानी कि एक साल से अधिक अगर आपकी किसी शेयर में होल्डिंग रहती है तो उस पर taxslab अलग है। तो सबसे पहले बात करते हैं इंट्राडे की। इंट्राडे के अंदर क्या होता है कि जो भी आप करंट बिजनेस कर रहे हैं उसमें कोई आपकी इनकम है, उसी के अंदर इस इनकम को जोड़ा जाता है। ये एक तरह की बिजनेस इनकम कहलाती है। यानी कि आज आपने स्टॉक लिया, उसमें आपका नफ़ा हुआ, नुकसान हुआ, नफ़ा हुआ, साल के अंत में जो भी इंट्राडे में आपका पड़ा वो आपकी एज it is जो भी आप इनकम स्लैब के अंदर चल रहे हैं उसी के अंदर ये काउंट हो जाएगी और ये एक बिजनेस इनकम कहलाती है। उसके बाद आती है शॉर्ट टर्म। शॉर्ट टर्म कहलाती है एक साल के अंदर, यानी कि आज आपने कोई होल्डिंग ली, आपको उसने छः महीने बाद बेचा या कब हुआ, इस पर टोटल जो भी आपकी अर्निंग रहेगी वो रहती है पंद्रह परसेंट स्लैब स्लैब के अंदर। यानी कि आप कितना भी अर्न करेंगे उससे आपकी एग्जिस्टिंग जो इनकम स्लैब है उस पर इस पर कोई इफेक्ट नहीं है, चाहे आप वहाँ नुकसान में हैं, चाहे आप उस इनकम के अंदर प्रॉफिट के अंदर तीस परसेंट स्लैब में ही क्यों ना हो, लेकिन यहाँ पर आपका जो स्लैब लगता है, यहाँ पे जो टैक्स के अंदर जो आपको जो लगने वाला टैक्स जो स्टॉक मार्केट के अंदर वो फिफ्टीन परसेंट लगने वाला है। और जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होता है, यानी कि एक साल से ज़्यादा आप जो कोई होल्डिंग रखते हैं उसमें आपका टैक्स पंद्रह परसेंट एप्लीकेबल होता है और आपके एग्जिस्टिंग जो भी इनकम है उसके स्लैब से इसको कोई लेना देना नहीं है, ये फिफ्टीन परसेंट लगेगा ही। भले आप वन थाउजेंड रुपीज़ अर्न किए तो आपको पंद्रह परसेंट उसका डेढ़ सौ रुपये लग जाएगा, एक लाख कमाए तो सॉरी सौ रुपये लगेगा, एक लाख आपने लॉन्ग टर्म के अंदर अर्न किया है तो आपको उसका दस परसेंट यानी कि टेन थाउजेंड देना पड़ेगा। और एक इसमें बहुत बड़ी बात है कि लोगों को पता ही नहीं अगर मेरा लॉस हो गया तो वो क्या एडजस्ट हो गया। मान लो मैं स्टॉक मार्केट के अंदर मैं काम कर रहा हूँ और इस साल में मैंने जब मेरा शॉर्ट टर्म जो गेन रहा वो उसमें मैं नुकसान चला गया। यहाँ मैं बात कर रहा हूँ शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म, यहाँ पर इंटरडे काउंट नहीं होगा। शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म के अंदर मान लीजिए किसी साल मैंने कोई उसका लॉस बुक कर लिया, मेरे को इस साल अगर मैं बात करूँ वन लाख रुपीज़ मेरे को स्टॉक मार्केट के अंदर लॉस लग गया, लेकिन नेक्स्ट ईयर मुझे एक लाख रुपये प्रॉफिट आ गया, तो क्या उस एक लाख पर मुझे कोई टैक्स देना पड़ेगा? आप सोचेंगे भी फाइनेंशियल ईयर तो क्लोज हो गया, एक लाख तो इस साल का तो एक लाख है तो मुझे टैक्स देना पड़ेगा। जी नहीं दोस्तों, पिछले साल का जो एक लाख का लॉस था वो कैरी फॉरवर्ड होकर आपके एक लाख के प्रॉफिट में माइनस हो जाएगा, यानी कि आपका टैक्स बनेगा जीरो। जी हाँ दोस्तों, बहुत अच्छी बात है। और सबसे बड़ी बात, मान लो आपने एक लाख अभी लॉस किया है और तीन साल बाद आपको कभी प्रॉफिट आया, मान लीजिए बीच में स्टॉक मार्केट में काम नहीं किया या थोड़ा बहुत चलता रहा, तीन साल बाद आपको एक लाख या डेढ़ लाख प्रॉफिट आ गया तो एक लाख माइनस हो जाएगा, यानी कि जो आपका जो लॉस है आप इसको आठ साल तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये जो हम हमारा ये शो का मकसद है ना दोस्तों, ऐसी छुपी हुई बातें को लेके सामने आना जिनको लोगों को नहीं पता। यानी कि अगर आपको नॉलेज ही नहीं है, आप अपने सीए को, अपने जिससे आप रिटर्न भरवाते हैं, आप इनकम टैक्स के वकील से बात उसको बताते ही नहीं है, तो आपके लॉस को कैसे वो कवर करवा पाएगा? यानी कि आपको कोई टैक्स नहीं लगने वाला। यानी कि अगर आप कहीं लॉस कर बैठे हैं दो तीन चार लाख का और आने वाले समय में आप कभी भी प्रॉफिट में आएंगे, वो दो तीन लाख जो लॉस किया वो उसमें एडजस्ट होगा, उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। जी हाँ दोस्तों, तो कहने का मतलब यही था कि टैक्सेस को समझना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारी बंदे को नुकसान ही फालतू टैक्स भरने की वजह से भी हो जाता है। तो ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके तक लाते रहेंगे और आपका प्यार बना रहे दोस्तों। तो नमस्कार, thank you, सत श्री अकाल।